नमस्कार दोस्तों, CS वाला के एक नए एपिसोड में आपका स्वागत है। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम जानेंगे Number System के टाइप्स के बारे में और आपको बताने वाला हूं कि किस तरीके से आप Binary नंबर्स को लिख सकते हैं। तो गाइस आज के इस एपिसोड में हम जानेंगे कि हम किस तरीके से Binary नंबर को, Decimal नंबर को, हेक्साडेसिमल और ऑक्टल नंबर को किस तरीके से लिखते हैं। दोस्तों कई लोग तो Binary नंबर्स को याद करने की कोशिश करते हैं, जो कि दोस्तों बहुत ही गलत तरीका होता है। आपको उसको रटने की आवश्यकता नहीं होती है, अगर आप उसको एक बार में समझ जाते हैं तो वो आपको ऑटोमेटिकली याद हो जाएगा। तो चलिए without wasting any more time चलिए स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो और जानते हैं कि आप किस तरीके से Binary नंबर या फिर कोई भी Number System को कैसे लिख सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। अब दोस्तों आपको भी पता है कि हमारे computer के अंदर जो Number System होता है वो चार तरीके का होता है। पहला होता है हमारा Binary Number System, दूसरा होता है Decimal Number System, तीसरा होता है हेक्साडेसिमल और चौथा होता है ऑक्टल Number System. तो गाइस आपको इन सभी के बारे में पता ही होगा। और दोस्तों इसके अलावा आपको पता होगा Binary नंबर के अंदर आपका जीरो और वन आता है और दोस्तों इसका जो बेस होता है वो टू होता है, क्योंकि इसके अंदर दो ही नंबर होते हैं, एक वन और एक टू। और दोस्तों इसके अलावा मैं आपको बता दूं दोस्तों जो हमारे Binary नंबर्स होते हैं, जिसको आप लोग जीरो और वन जो कि हमारा Binary डिजिट होता है, तो दोस्तों हमारे Binary नंबर को computer की लैंग्वेज में या फिर Programming भाषा में उसको पल्स बोला जाता है। तो आपको पता होना चाहिए Binary नंबर को हम लोग पल्स भी बोलते हैं। और दोस्तों कई बार एमसीक्यू क्वेश्चन में ये पूछ लिया जाता है, तो आपको इसके बारे में भी पता होना चाहिए कि Binary नंबर को जो कि हमारा जीरो वन होता है, इसको हम लोग computer के लैंग्वेज में या फिर Programming भाषा में इसको पल्स भी बोलते हैं। आपको इसके बारे में पता होना चाहिए। और दोस्तों इसके बाद में जब हम बात करते हैं Decimal नंबर की, तो गाइस इसके अंदर जीरो से लेकर के वन टू थ्री इस तरीके से दोस्तों यहाँ पर आपका नौ तक का नंबर रहता है। और दोस्तों इस वाले नंबर को हम लोग Decimal बोलते हैं। तो गाइस इस वाली Number System को हम लोग Decimal इसलिए बोलते हैं क्योंकि इसके अंदर जीरो से लेकर के नौ तक के अंक होते हैं, यानी कि जीरो एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ और नौ। अब दोस्तों अगर आप जीरो से नौ तक का काउंट करेंगे तो ऐसे में आपका जो टेन आ जाएगा। तो दोस्तों ऐसे में टेन हमारा बेस हो जाएगा, जो कि आपको पता है Decimal नंबर का बेस होता है। इसके बाद में गाइस बात करें अगर हम हेक्साडेसिमल नंबर की, तो गाइस हेक्साडेसिमल का मतलब आपको पता होना चाहिए। पहले तो यहाँ पर दिया गया है Decimal, तो गाइस Decimal का मतलब होता है दस, प्लस दोस्तों यहाँ पर लिखा है हेक्सा, हेक्सा का मीनिंग होता है सिक्स, यानी कि दोस्तों छः। तो आपको इसके बारे में पता होगा, जो कि दोस्तों बराबर हो जाएगा हमारा सोलह यानी कि सिक्सटीन। और दोस्तों अगर हम बात करें हेक्साडेसिमल के अंदर आने वाली संख्याओं के बारे में, तो दोस्तों ऐसे में यहाँ पर आपको पहले तो लिखा है Decimal, यानी कि जीरो से लेकर के नौ तक के अंक। अब दोस्तों इससे बाहर तो अंक होते नहीं है, तो दोस्तों यहाँ पर क्या किया जाता है, यहाँ पर जो हेक्सा दिया गया है ऐसे में दोस्तों आपको यहाँ पर इंग्लिश के अल्फ़ाबेट जोड़ दिए जाते हैं, जो कि दोस्तों ए बी सी डी और इसके अलावा ई और एफ होता है। तो गाइस ऐसे में हम लोग इसको हम लोग हेक्साडेसिमल Number System बोलते हैं। तो I think ये भी आपका क्लियर हो चुका है। इसके बाद में गाइस बात करें अगर हम ऑक्टल Number System की, तो गाइस ऑक्टल का मीनिंग होता है आठ, आपको पता होगा। अब दोस्तों आठ का सिंपल सा मीनिंग होता है, यहाँ पर दोस्तों जो भी नंबर हम लोग यूज करते हैं वो जीरो से लेकर के सेवन तक के नंबर होते हैं, zero one two three four five सिक्स और सेवन। अब दोस्तों अगर आप जीरो को वन टू थ्री इनको अगर आप काउंट करते हैं तो ऐसे में जीरो से सेवन तक आएंगे, तो ऐसे में दोस्तों आपके ये एट अंक हो जाते हैं और दोस्तों एट हमारे ऑक्टल Number System का बेस होता है, तो आपको इसके बारे में भी पता होगा। तो दोस्तों अब आपको क्लियर हो चुका होगा कि हमारा जो हेक्साडेसिमल नंबर होता है उसका बेस सोलह होता है और दोस्तों जो Binary होता है उसका बेस टू होता है और Binary नंबर को हम लोग पल्स भी बोलते हैं। और दोस्तों जो हमारा Decimal होता है उसके अंदर जीरो टू नाइन के नंबर होते हैं और इसके अलावा जो हमारा हेक्स ऑक्टल नंबर होता है उसके अंदर दोस्तों जीरो से लेकर के सेवन तक के अंक होते हैं। तो गाइस इसके बाद में बात करते हैं कि इनको हम लोग लिखते कैसे हैं या फिर इनको याद कैसे करते हैं। तो दोस्तों इसके लिए एक टेबल होती है, चलिए इसके बारे में मैं आपको बता देता हूँ ताकि आपको अच्छे से समझ में आ जाए। तो चलिए स्टार्ट करते हैं, टेबल बनाना सीखते हैं। अब दोस्तों सबसे पहले यहाँ पर हम कर लेते हैं Decimal नंबर को। आपको पता है Decimal का बेस होता है टेन और दोस्तों इसके अंदर अंक आते हैं हमारे जीरो से लेकर के नौ तक के। इसके बाद में दोस्तों हमारा आता है ऑक्टल Number System. ऑक्टल को लिख लेते हैं, आपकी मर्जी, आप जो लिखना चाहें उसको लिख लीजिए, या कहें तो दोस्तों हेक्साडेसिमल नंबर है तो उसको भी लिख लेते हैं। और इसके बाद में जो हमारा बचता है Binary नंबर, तो चलिए Binary नंबर को भी लिख लेते हैं। तो यहाँ पर हमारा Binary हो गया। अब दोस्तों इसके बेस के बारे में तो आपको पता है, इसका बेस टू होता है, इसका सिक्सटीन होता है, इसका एट होता है, इसका टेन होता है। अब दोस्तों आपको मैंने बताया था कि हमारे Decimal नंबर के अंदर जीरो से नौ तक की संख्याएं होती हैं, तो सबसे पहले उसको हम लिख लेते हैं। तो यहाँ पर लिखा zero one two three four five six seven eight और नाइन। अब दोस्तों इनको अगर आप काउंट करते हैं तो ऐसे में आपका जो Decimal नंबर काउंट हो जाएगा तो वो टेन हो जाएगा, जीरो से नाइन तक का टेन हो जाएगा और टेन हमारा बेस होता है। तो आप इसको इस तरीके से लिख सकते हैं। और गाइस इसके बाद में बात करते हैं ऑक्टल नंबर्स के बारे में। तो ऑक्टल के अंदर मैंने आपको बताया कि इसके अंदर जीरो से लेकर के सेवन तक के नंबर होते हैं तो उसको हम लोग ऑक्टल बोलते हैं। तो यहाँ पर हमारा zero one two three four five six और सेवन। अब अगर आप जीरो से सेवन तक का काउंट करेंगे तो ऐसे में आपका एट आ जाएगा और दोस्तों एट हमारा रिप्रेजेंट करता है ऑक्टल नंबर को। तो यहाँ पर अगर कोई भी नंबर दिए गए हैं तो दोस्तों वो नंबर हमारे रिप्रेजेंट करेंगे हमारे बेस से। यहाँ पर आप बेस दे के बता सकते हैं कि अंदर जो नंबर लिखा गया है वो ऑक्टल नंबर है। इसके बाद में दोस्तों जो हमारा हेक्साडेसिमल आता है, चलिए इसके बारे में भी जान लेते हैं, आपको इसके बारे में भी पता होना चाहिए। तो दोस्तों यहाँ पर हम क्या करते हैं, सबसे पहले तो हम अपना Decimal नंबर लिखते हैं जो कि हमारा इधर दिया गया है, तो चलिए पहले लिख लेते हैं। अब दोस्तों सबसे पहले तो हम हेक्साडेसिमल नंबर को लिख लेते हैं। अब दोस्तों यहाँ पर हम इसको छोटा-छोटा करके लिखेंगे ताकि आपको अच्छे से समझ में आ जाए, अदरवाइज दोस्तों टेबल हमारी बहुत बड़ी हो जाएगी, तो ऐसे में आपको Binary नंबर समझ में नहीं आएगा। तो चलिए इसको लिख लेते हैं। तो सबसे पहले आपको क्या करना है, Decimal नंबर लिखना है। सबसे पहले zero one two three four five six seven eight और नाइन। अब इसके बाद में आपका जो अल्फ़ाबेट आ जाएगा जो कि हमारा ए से लेकर के एफ तक का था, तो उसको लिख लेते हैं A B C D ई और एफ। तो गाइस ये हमारे नंबर हो गए। अब दोस्तों इन नंबर्स को हम लोग हेक्साडेसिमल नंबर बोलते हैं। अब दोस्तों ये तो हमारा हेक्साडेसिमल हो गया, ये ऑक्टल हो गया, ये हमारा Decimal हो गया। अब लास्ट में बचता है हमारा Binary नंबर। अब दोस्तों Binary नंबर हमारे ऐसे तो चलते नहीं, आपने देखा होगा उसके अंदर जीरो और वन होता है, दो ही नंबर होते हैं जिसको हम लोग पल्स बोलते हैं। तो इनको कैसे लिखते हैं चलिए आइए जानते हैं। तो गाइस अब यहाँ पर आपको क्या करना है, सबसे पहले यहाँ पर अगर आप काउंट करते हैं जो कि इसका बेस दोस्तों हमारा सिक्सटीन हो जाता है, जो कि हेक्साडेसिमल नंबर को रिप्रेजेंट करता है। तो यहाँ पर दोस्तों सिक्सटीन दिया गया है। तो यहाँ पर दोस्तों आपको Binary नंबर लिखने के लिए क्या करना है, आपका जो सिक्सटीन दिया गया है आपको इसको Binary नंबर के बेस से यानी कि टू से डिवाइड कर देना है। तो ऐसे में आपका आंसर एट आ जाएगा। अब दोस्तों यहाँ पर आपको क्या करना है, आपको एट टाइम जीरो लिखना है पहले। तो चलिए एट टाइम जीरो लिख लेते हैं, एक दो तीन चार पाँच छः सात और आठ। अब इसके बाद में दोस्तों आपको एट टाइम वन लिख लेना है, क्योंकि दोस्तों यहाँ पर आपके सिक्सटीन डिजिट दिए गए हैं तो इसके बराबर आपको इसको करना है। तो यहाँ तो दोस्तों यहाँ पर आपने क्या किया, यहाँ पर आपने आठ बार जीरो लिख लिया। अब आठ बार आपको वन लिखना है, एक दो तीन चार, एक दो तीन चार। अब दोस्तों यहाँ पर आपका आठ बार जीरो हो गया, आठ बार वन हो गया। अब इसके बाद में दोस्तों आपको क्या करना है, आपका जो ये एट आया था इसको आपको फिर से टू से यानी कि आपके Binary नंबर के बेस से डिवाइड कर देना है। तो ऐसे में आपका आंसर आ जाएगा चार। अब दोस्तों चार आया है तो यहाँ पर आपको क्या करना है, आपको चार बार जीरो लिखना है और उसके बाद में चार बार आपको वन लिख लेना है। तो चलिए आपको यहाँ पर चार बार वन लिख के देखते हैं। तो यहाँ पर हम चार बार जीरो और चार बार वन लिख लेते हैं। तो चलिए लिखते हैं। तो सबसे पहले जीरो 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 जीरो, ये हमारा चार बार जीरो हो गया। अब इसके बाद चार बार वन लिखेंगे, एक दो तीन चार। अब इसके बाद में आपके ये जो नंबर बचे यहाँ पर आपको फिर से चार बार जीरो और चार बार वन करना है। तो चलिए उसको भी लिख लेते हैं। तो यहाँ पर एक दो तीन चार और उसके बाद में फिर से एक दो तीन चार। इसके बाद में दोस्तों आपको क्या करना है, अब दोस्तों आपका ये जो चार आया था आपको इसको फिर से Binary नंबर के बेस से डिवाइड कर देना है। तो ऐसे में आपका आंसर टू आ जाएगा। अब दोस्तों टू आ गया, इसके बाद में आपको क्या करना है, यहाँ पर आपको two time zero, two time one, फिर टू टाइम जीरो, फिर टू टाइम वन, फिर टू टाइम जीरो, फिर टू टाइम वन, इस तरीके से आपको दो बार जीरो, दो बार वन करके लिख लेना है। अब दोस्तों इसके बाद में आपको क्या करना है, आपका ये जो टू बच रहा है इसको आपको फिर से टू से डिवाइड कर देना है। तो ऐसे में आपका आंसर वन आ जाएगा। अब दोस्तों यहाँ पर क्या होगा, अब दोस्तों यहाँ पर आपको एक बार जीरो, एक बार वन, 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 इस तरीके से दोस्तों आपको जीरो वन जीरो वन लिख लेना है और ऐसे में आपका यही आंसर आ जाएगा। तो गाइस इस तरीके से हम Binary नंबर को लिखते हैं। यहाँ पर दोस्तों थोड़ा आगे पीछे हो गया है दोस्तों, यहाँ पर बोर्ड पर लिखते हुए नहीं बन रहा है, तो आप जब भी अपने कॉपी पे करें तो आप इसको बराबर से कर लीजिएगा। तो इस तरीके से हम Binary नंबर को लिखते हैं दोस्तों। आपको इनको रटने की, याद करने की आवश्यकता नहीं है, आप इसको इस Trick के साथ में आसानी से कर सकते हैं। तो गाइस आई होप अब आप समझ चुके होंगे कि किस तरीके से हम लोग Binary नंबर को लिखते हैं। और दोस्तों आपको इसको याद करने की तो आवश्यकता है ही नहीं। तो गाइस आई थिंक अब आप समझ गए होंगे कि Binary नंबर कैसे लिखे जाते हैं। वेल दोस्तों आज के इस वीडियो के लिए बस इतना ही। जानकारी पसंद आए तो वीडियो को लाइक करना और computer से जुड़े ऐसे वीडियो सीखना पसंद है तो एक बार चैनल पर विजिट भी करना।